हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका एक नई वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने वाले अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में जो कि आपको इस महिने और अगले महिने के एंड तक देखने को मिल सकते हैं अगर आप अपने लिए एक स्मार्टफोन देख रहे हो तो आपको एक वार इन सभी स्मार्टफोन पर नज़र डालनी चाहिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं चलिए बात करते हैं पहले फोन के वारे में तो पहला फोन आता है आईक्यू की तरफ से आने वाला आईक्यू सेवन जो की एक 5G फोन होगा बात करते हैं इसके कुछ इस्पेक्स की तो इसमें आपको मिलती है 6.62 इंच की फुल HD प्लस एमॉलेट डिस्प्लेइ 120Hz रिफ्रेश रेट Qualcomm Snapdragon 888 प्रोसेसर कैमरा की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 48MP प्राइमरी कैमरा 13MP अल्टरा वाइड और 13MP प्रेट सेंसर फ्रंट में मिलता है आपको 16MP सेलफी कैमरा इसमें आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी with 120W fast charging support बात करें इसकी प्राइस की तो इसकी प्राइस अभी confirm नहीं है पर इसकी expected प्राइस होने वाली अंडर 40,000 रुपीस for its lowest variant बात करें सेकंड फोन के बारे में तो सेकंड फोन होने वाले Realme की तरफ से आने वाले Realme GT 5G बात करें इसकी कुछ specs की तो इसमें मिलेगी आपको 6.43 इंचेस की Super AMOLED डिस्पले 120Hz refresh rate Qualcomm Snapdragon 888 प्रोसेसर कैमरा की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 64 Megapixel Primary Camera 8 Megapixel Ultra Wide and 2 Megapixel Macro फ्रेंट में मिलता है आपको 16 Megapixel Selfie Camera इसमें मिलती है 4500 mAh की बैटरी बात करें इसकी price की तो इसकी expected price होने वाली है 32,000 रुपीस बात करें तीसरे phone के वारे में तो तीसरा phone होने वाला OPPO की तरफ से आने वाला OPPO Find X3 Pro अभी इसकी launch date की कोई information नहीं है लेकिन ये जल्द आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है बात करें इसके specs की तो इसमें आपको मिल सकती है 6.7 इंचिस की Ultra HD Plus AMOLED डिस्पले 120Hz refresh rate Qualcomm Snapdragon Tropal 8 का प्रॉसेसर कैमरे में मिलता है आपको 50 प्लस 50 प्लस 3 मेगापिक्सल कैमरा सेटप और फ्रंट में मिल सकता है आपको 32 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा इसमें मिलती है आपको 4500 mAh की बैटरी with 65W fast charging support इसमें आपको मिलता है 30W fast wireless charging का support चलिए अब बात करते है चौते फोन के वारे में वो आता है MI की तरफ से आने वाली MI11 सीरीज MI11 सीरीज आपको इस महिने के end यानि April के end तक देखने को मिल सकती है जिसमें आपको MI11, MI11 Pro, MI11 Lite और MI11 Ultra देखने को मिल सकते हैं बात करें कुछ specs की तो इस सीरीज में आपको मिल सकते है Qualcomm Snapdragon 888 Processor 120Hz Refresh Rate 108MP Camera 4600mAh की बैटरी चलिए अब बात करते हैं लास्ट फोन के वारे में जो आता है Realme की तरफ से आने वाला Realme 8 5G और Realme 8 Pro 5G जैसा की हाली में Realme ने अपनी Realme 8 Series को लाँच किया था लेकिन अब Realme की तरफ से आने वाले है Realme 8 और Realme 8 Pro 5G Smartphones जो जल देखने को मिल सकते हैं बात करें इसके कुछ specs की तो इसमें आपको मिलेंगे 6.4 इंचेस की सुपर AMOLED डिस्पले Qualcomm Snapdragon 765G चिपसेट 108 Megapixel कैमरा 16 Megapixel Front Selfie कैमरा 4500 mAh बैटरी विच 50 Watt Fast Charging Support इसकी expected price होने वाली है अंडर 23,000 रुपीज तो ये थे कुछ upcoming smartphones जो कि इंडिया में जल लॉंच होने वाले हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे हो तो इस वीडियो को लाइक करें साथी चैनल को भी subscribe करें ऐसे informative वीडियो पाने के लिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में